वाड़ी समस्या को लेकर डीसीपी नूरुल हसन ने वाड़ी थाने में मंगलवार को ट्रांसपोर्टर, नगर सेवक व पत्रकारों की बैठक लेकर वाड़ी की यातायात, पार्किंग अतिक्रमण पर चर्चा की गई।
बैठक में यातायात डीसीपी सारंग आव्हाड, जोन एक के डीसीपी नूरुल हसन, मुख्य अधिकारी जुम्मा प्यारेवाले, एसपी पीएम कार्यकर्ते के साथ वाड़ी पीआई प्रदीप सूर्यवंशी, एमआईडीसी वाहतुक पीआई राजेंद्र पाठक, सोनेगांव थाने के PI Dilip Sagar, Hingna PI Sapna Kshirsagar, Bajaj Nagar PI Mahesh Chauhan, MIDC PI Yuvraj Hande Patil, पूर्व नगराध्यक्ष प्रेम झाड़े, नगर सेवक श्याम मंडपे, आशीष नंदागवली, नरेंद्र मेंढे, कैलाश माथापुरवार, पत्रकार विजय खवसे, पत्रकार सौरभ, ट्रांसपोर्टर राकेश अग्रवाल, महेंद्र शर्मा, फैजान खान, स्वामी प्रसाद सूद, मनोज सिंह, टीकू सिंह उपस्थित थे। अमरावती राजमार्ग पर लगी अवैध पार्किंग को हटाकर आठवां मील के बाद पार्किंग को लगाएँगे। वाड़ी शहर के नो एंट्री का समय भी बदला जाएगा। अमरावती राजमार्ग का अतिक्रमण को भी सुचारू करने पर चर्चा हुई। भारी वाहनों के लिए गोंडखैरी तक जो नो एंट्री लगा है उसे हटाकर आठवां मील तक करने पर भी डीसीपी सारंग आव्हाड ने विचार करने का आश्वासन दिया। सभी समस्याओं को साथ मिलाकर एक माह के लिए पायलट प्रोजेक्ट बनाकर चलाएँगे, जिसका पालन सभी को करना होगा। एक माह तक प्रोजेक्ट सही चला तो उस पर आगे काम करेंगे, नहीं चला तो प्रोजेक्ट बंद कर फिर कार्रवाई करने की चेतावनी डीसीपी नूरुल हसन ने बैठक में दी। बैठक में लिया गया निर्णय सीपी अमितेश कुमार को भेजा जाएगा, जिसके बाद सीपी के आदेश के बाद कार्रवाई होगी। हॉकर्स के संदर्भ में नगराध्यक्ष प्रेम झाड़े ने कहा कि उन्हें हटाने के बजाय उनकी जगह निश्चित कर निर्धारित जगह पर बैठाने की इजाजत दे। हॉकर्स ने भी अपनी दुकानें न फैलाए, फैलाई तो कार्रवाई करे, लेकिन हॉकर्स के रोजी रोटी को खत्म न करने की मांग झाड़े ने की। वाड़ी शहर में नो एंट्री के बारे में ट्रांसपोर्टर व नगर सेवकों को सूचनाएँ मांगी गई। वाड़ी शहर ट्रांसपोर्ट क्षेत्र होने से भारी मात्रा पर यातायात है। वाड़ी के ट्रैफिक को टर्न लेकर शहर के बाहर करना चाहिए। ड्यूटी के समय पर आने वाले लोगों के समय पर 6 से 10 बजे तक नो एंट्री की गई तो लोगों को आसानी होगी व दुर्घटनाएँ भी टल जाएगी। दौलामेटी लावा रोड से कुछ यातायात को भेजने की मांग नगर सेवक श्याम मंडपे ने की। वाड़ी वर्धामना के ट्रांसपोर्टर का बिजनेस ही वाड़ी एमआईडीसी पर है। डिफेंस गेट से टी पॉइंट तक ही ट्रैफिक की समस्या है। अतिक्रमण की समस्या को हल किया तो यातायात जाम नहीं होगा। नो एंट्री का समय कम करना चाहिए। वाड़ी शहर के आने वाले बड़े वाहनों पर रोक लगना चाहिए ताकि लोगों को यातायात की दिक्कत नहीं हो। यह विचार नगर सेवक आशीष नंदा गवली ने रखा। काटोल बाईपास खड़गांव रोड पर ट्रैफिक की समस्या है। वाड़ी एमआईडीसी वर्धामना में जाने वाले ट्रांसपोर्ट के वाहनों को जाने देने की मांग नगर सेवक नरेंद्र मेंढे ने की।
काटोल खड़गांव रोड के दुकानदारों ने रोड तक अपनी दुकानें फैला रखी है। सड़क पर ही शराबियों का हुड़दंग रहता है। अतिक्रमण का भारी मुद्दा है। ट्रैवल्स बसें भी सड़क पर ही खड़े किए जाते हैं। इस पर रोक लगाने की मांग राकेश अग्रवाल ने की। गाड़ी में माल भरा रहता है, उसे वर्धामना आने से मना है, जिसके कारण माल भरे ट्रक को पार्किंग किया जाता है। इसका फायदा चोर लेते हैं। पुलिस को पैसे दिए गए तो गाड़ी को आगे जाने देते हैं। यह कहाँ तक ठीक है, यह ट्रांसपोर्टर महेश शर्मा का कहना है।
वाडी शहरामध्ये होणारी ट्रॅफिकची समस्या विशेषतः अमरावती रोडला वर्धामना गोंडखैरी या भागातून येणारे ट्रक आणि त्यामुळे वाडी शहरामध्ये काही प्रमाणात ॲक्सिडेंटचं प्रमाण वाढलं होतं. आणि या विषयावर वाडी शहराच्या वतीने वाडी शहरातील काही नगरसेवक पत्रकार आणि येथील ट्रान्सपोर्ट युनियन यांना पोलीस स्टेशन वाडीतर्फे निमंत्रित करून या बैठकीला ट्रॅफिकचे डी एस पी त्याचप्रमाणे वाडी पोलीस स्टेशनचे वरिष्ठ पोलीस निरीक्षक या भागातील ट्रॅफिक पी आय आणि सोबतच डी सी पी नरुल हसन यांनी जी बैठक आयोजित केली होती यामध्ये एकंदरीत बैठकीमध्ये झालेल्या चर्चेवरून असं निश्चित झालं आहे की वाडी शहरामध्ये जो वर्ग बसला आहे तो विशेषतः transport M I D C आणि डिफेन्समध्ये काम करणारा कर्मचारी आहे. त्यामुळे वाडी शहरामध्ये जर चोवीस तास आपण ट्रॅफिकला जर परवानगी दिली तर कदाचित ट्रान्सपोर्टर लोकांना व्यवसाय करणे सोयीचं होईल असं ट्रान्सपोर्टरचं मत होतं. सोबत काही नगरसेवक मंडळीचं विशेषतः श्याम मनपे आणि नगरसेवकांचं मत ठरलं आहे की जी नो एंट्री लावलेली आहे त्यामध्ये सकाळी दोन तास आणि संध्याकाळी दोन तास वेळ सूट देण्यात यावी.
पाँच छः लोगों की अभी तक के जान जा चुकी है। तो उसके बारे में भी हम साहब से बोले हैं कि जो वाड़ी में ट्रक ला के रोक के रखते हैं, वो ट्रक वाड़ी के बाहर जैसे आठवां मील के बाहर में जो खुली जगह है, ऐसी जगहों पे उनको ट्रांसपोर्टर को वहाँ पे जगह दी जाए, ट्रक वालों को वहाँ पे खड़ी करने के लिए जगह दी जाए, ताकि वाड़ी में जो ट्रैफिक की समस्या है वो सॉल्व हो सके। आने वाले दिनों में जो नगर परिषद के माध्यम से जहाँ पे कुछ रोड पे बैठे हुए कुछ ठेला लगाने वाले हैं या फिर हाथ मजदूरी के ऊपर यानी अभी सवेरे जाके सब्जी लाके फिर बेचने का जो काम करते हैं, ऐसे लोग हैं। तो ये लोगों को भी कहीं तो भी एक हॉकर्स पॉइंट बना के जहाँ पे इनको टाइमिंग दिया जाए कि ये टाइम से ये टाइम तक के आपको यहाँ पे सब्जी बेच सकते हैं, आपको दुकान लगा सकते हैं, ऐसे लोगों को भी यहाँ पे जैसे हमारा एक इंदौर में एक दौरा हुआ था जब हम नगर सेवक थे, तो उस वक्त में एक इंदौर में दौरा हुआ था और वहाँ की जो सुविधाएं थी, जैसे वहाँ पे खाऊ गली करके वहाँ पे बड़ी प्रचलित है।
यूनियन को यहाँ पे इनवाइट किया गया था। हमारे ट्रांसपोर्ट की सबसे बड़ी समस्या है कि हमारे गोंड खैरी से लेकर के तो सिर्फ चार घंटे का एंट्री देते हैं, जिसकी वजह से हमारा पूरा बिजनेस जो है वो इफेक्ट हो रहा है। तो उसके लिए हमारे मीटिंग बुलाई गया था। यहाँ पे यहाँ के डीसीपी साहब नूरुल हसन साहब और सारंग साहब ट्रैफिक डीसीपी साहब के साथ में हमारी मीटिंग हुई। यहाँ पे नगर सेवक भी अपना मत दिया। यहाँ पे एक मत से सभी लोग ने ये सुझाया, उनको डायरेक्शन दिया है कि यहाँ पे एंट्री ट्रांसपोर्टर वाले को 24 फोर आवर देना चाहिए, क्योंकि उनकी वजह से ट्रांसपोर्ट एमआईडीसी और ट्रांसपोर्ट का बिजनेस डायरेक्टली लिंक है और यहाँ पे नो एंट्री करने वजह से हमारे ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ता है। तो इसीलिए हमने इनसे रिक्वेस्ट किया था कि यहाँ पे हमारे को 24 four hour at least MIDC तक के एक्सेस दिया जाए और हमारे बिजनेस को फला फूला जाए। और यहाँ पे जितने लोग भी बैठे हुए हैं वाड़ी के अंदर में, वो एमआईडीसी की वजह से ही बैठे हुए हैं। अगर ये नो एंट्री कर देने से हमारे पूरी बिजनेस जो है बुरी तरह से इफेक्ट हो रहा है। इन्होंने कुछ एक महीने का हमारे को ट्रायल बेसिस पे टाइमिंग दिया है, कुछ ढील देने की बात कही है। हम उम्मीद करते हैं कि हमारे बिजनेस को ध्यान में रख करके ये हमारे फेवर में अपना डिसीज़न लेंगे।
बीसीएन न्यूज़ के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।